तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो कंपनीज़ के बारे में और दोनों कंपनीज अपने सेगमेंट की लीडिंग कंपनीज हैं, अपने प्रोडक्ट सेगमेंट में मार्केट लीडर कंपनीज हैं। दोनों ही कंपनीज मेरे portfolio का पार्ट है, हो सकता है आपके portfolio में भी ये दोनों कंपनीज हों। तो दोनों कंपनीज को एनालाइज करेंगे। हाल ही में इनके Q4 के नतीजे भी आए हैं, अर्निंग्स को भी यहाँ पर एनालाइज करेंगे, कैसे रहे नतीजे, आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, कुछ फंडामेंटल अपडेट्स भी हैं, न्यूज़ है वो आपके साथ शेयर करूंगा। मैंने क्या किया है इन दोनों स्टॉक्स में वो भी शेयर करेंगे। टेक्निकल चार्ट पे अब क्या सिचुएशन है, बाइंग अभी करनी है नहीं करनी, विद रैशनल सारा डिस्कशन करेंगे, तो बने रहिए वीडियो के साथ। लेकिन उस पर बढ़ने से पहले देखिए, कल के दिन एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है जाके ज़रूर देखिएगा। एक गजब का इकोनॉमिक डेटा आपके साथ शेयर किया है इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से। एक वो कौन सा स्टॉक है जो अच्छा भी नज़र आ रहा है वो आपके साथ शेयर किया है, काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस पे ट्रेड कर रहा है और आईटी सेक्टर को टेक्निकली एनालाइज किया है और क्यों यहाँ पर रिकवरी के संकेत दिख रहे हैं वो एनालाइज किया। तो ये वीडियो जाके देखिएगा, नहीं देखा है तो। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे, पहली कंपनी नाम है jubilant foodworks, यानी कि डोमिनोज पिज्जा सेगमेंट में मार्केट लीडर कंपनीज हैं, कंपनी है। कल ही इसके क्वार्टर फोर के नतीजे आए, नतीजे यहाँ पर बहुत ही वीक नतीजे हैं, लेकिन स्टिल हमने देखा कल के दिन स्टॉक प्राइस में हमको तेज़ी देखने को मिली। तो उसके पीछे क्या रीज़न हो सकते हैं वो थोड़ा अज्यूम करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले रिजल्ट देख लेते हैं। तो देखिए, सेल्स की बात की जाए तो करीब ग्यारह सौ छिहत्तर करोड़ का जो सेल्स है वो बढ़ के यहाँ पर बारह सौ सत्तर करोड़ का हो चुका है। तो टॉप लाइन में डेफिनेटली वाई ओ वाई बेसिस पर अराउंड एट परसेंट की ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है, लेकिन सिक्वेंशियल बेसिस पर अगर आप देखें तो यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। लेकिन जिस प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, आई थिंक करीब करीब नाइन्टी के पी पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो उस हिसाब से एट परसेंट की ग्रोथ बिल्कुल भी जस्टिफाइड नहीं है। तो बहुत ही ख़राब प्रदर्शन रहा है यहाँ पर टॉप लाइन में। बात करते हैं ग्रॉस मार्जिन या फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखें तो तेईस परसेंट से गिर के सत्रह परसेंट ईयरली बेसिस पे, बाईस परसेंट से गिर के सत्रह परसेंट। तो मार्जिन भी यहाँ पर डाउन है। प्रॉफिटेबिलिटी तो बहुत ज़्यादा डिक्लाइन हुई है, नाइन्टी सिक्स करोड़ का प्रॉफिट ट्वेंटी नाइन करोड़ का हो चुका है, ईयरली बेसिस पे एटी करोड़ का ट्वेंटी नाइन करोड़ हो चुका है। तो ना ही टॉप लाइन में ग्रोथ है, ना ही यहाँ पर ग्रॉस मार्जिन इंप्रूव हुए हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी डाउन है, ईपीएस ग्रोथ तो बिल्कुल भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलती। तो इस हिसाब से तो यहाँ पर स्टॉक प्राइस में काफ़ी गिरावट होनी चाहिए थी, लेकिन हुई क्यों नहीं, उसके पीछे देखिए मैं कोई फंडामेंटल रीजंस तो नज़र नज़र नहीं आते, लेकिन टेक्निकल रीज़न की बात की जाए तो यहाँ पर स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पिटा हुआ है, काफ़ी ज़्यादा गिरा हुआ है। हो सकता है यहाँ पर काफ़ी सारी शॉर्ट्स पोजीशन बनी हुई हो, तो वहाँ पर उनको ट्रैप किया गया हो मार्केट में, जो है हमको इस वजह से तेज़ी देखने को मिली हो। और दूसरा रीज़न एक यहाँ पर फंडामेंटल रीज़न ये है, ये तो टेक्निकल रीज़न था। कई सारी रिपोर्ट्स और मार्केट एक्सपेक्टेशंस के अनुसार यहाँ पर जो सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ यहाँ पर एक्सपेक्टेशन थी वो माइनस टू परसेंट के आसपास थी, लेकिन जो एल एफ एल ग्रोथ है या फिर ट्रिपल एस जी ग्रोथ है वो jubilant foodworks की रही है करीब करीब zero point six percent, minus zero point six percent. तो उस हिसाब से एक्सपेक्टेशंस के कंपेयर कंपैरिजन में बात करें तो यहाँ पर एल एफ एल ग्रोथ यहाँ पर अच्छी रही है, तो उस हिसाब से स्टॉक में थोड़ी तेज़ी हमको देखने को मिली है, लेकिन फिर भी ये जस्टिफाइड नहीं है। अल्टीमेटली देखिए, अब stock price is always a slave of earnings, यानी कि अर्निंग्स, प्रॉफिटेबिलिटी, ईपीएस ग्रोथ हमेशा डिक्टेट करेगी स्टॉक प्राइस को। तो जब तक अर्निंग ग्रोथ नहीं है कोई भी यहाँ पर तेजी मेरे हिसाब से जस्टिफाइड नहीं है। और यहाँ पर आज के दिन भी हमको गिरावट देखने को नहीं मिली। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि यहाँ पर गिरावट होगी, लेकिन क्यों नहीं हुई गिरावट? तो यहाँ पर एक और बड़ी अपडेट है कि यहाँ पर देखिए बर्गर किंग में एक ब्लॉक डील होने वाली है, जहाँ पर, अ, एक कम, अ, यहाँ पर जो एक बेसिकली एवरस्टोन है वो अपना स्टेक यहाँ पर बेचने जा रहा है। तो ये जो एवरस्टोन अपना स्टेक बेच रहा है उसको खरीदने के लिए यहाँ पर jubilant foodworks और यहाँ पर कई लोग यहाँ पर लाइन में खड़े हुए हैं। तो अगर jubilant foodworks यहाँ पर, अ, इस कंपनी में स्टेक एक्वायर करता है तो कहीं ना कहीं ये पॉजिटिव हो सकता है long term point of view से। तो इसकी वजह से भी आज स्टॉक में हमको एक रिकवरी देखने को मिली। हालांकि स्टॉक आज तीन से चार परसेंट डाउन था, लेकिन फिर से एक बार रिकवरी हमको देखने को मिली। तो ये न्यूज़ अभी मार्केट में फ्लोट हो रही है। लेट्स यहाँ पर कितनी यहाँ पर ये ट्रू होगी, लेकिन अभी at this point of time definitely एक न्यूज़ है। तो न्यूज़ की वजह से हमको मार्केट में jubilant foodworks के स्टॉक में एक पॉजिटिविटी हालांकि अभी, अभी तो है इनफैक्ट देखने को हमको मिल रही है। स्टॉक तीन चार परसेंट डाउन था, लेकिन अभी हम देखेंगे तो आई थिंक एक परसेंट के आसपास डाउन है। अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि क्यों यहाँ पर नंबर्स इतने वीक रहे हैं, क्यों यहाँ पर बिल्कुल भी टॉप लाइन में ग्रोथ और मार्जिन्स क्यों इतना डाउन हुए हैं। तो उसके पीछे रीज़न है देखिए इन्फ्लेशन। जी हाँ, तो इन्फ्लेशन की वजह से यहाँ पर टिकट प्राइस यहाँ पर इम्पैक्ट हुए हैं, साथ ही साथ डिमांड इश्यूज भी यहाँ पर हमको नज़र आ रहे हैं। स्लो डाउन इन डिमांड, जो कॉस्ट ऑफ एसेंशियल्स है, जो, जो इनपुट कॉस्ट है, चीज़ हो गया, मिल्क हो गया या फिर दूसरे एसेंशियल्स हैं, उनमें हमको गिरावट देखने को डेफिनेटली वहाँ पर राइज हमको देखने को मिला है। तो देखिए रेवेन्यू ग्रोथ मात्र एट पॉइंट टू परसेंट की है। यहाँ पर एल एफ एल ग्रोथ देखिए माइनस पॉइंट सिक्स परसेंट की है, जो एक्सपेक्टेशंस थी वो माइनस टू परसेंट की थी, लेकिन यहाँ पर उस हिसाब से अच्छा है और इसी वजह से हो सकता है एक तेज़ी हमको देखने को मिली हो। अब यहाँ पर एक चीज़ और है कि हिस्टोरिक हाई इन्फ्लेशन की वजह से मार्जिन्स भी डाउन हुए हैं। तो देखिए ग्रॉस मार्जिन्स डाउन है, इबिटा मार्जिन्स डाउन है, पैट मार्जिन्स यहाँ पर गिरते हुए नजर आए हैं। तो काफ़ी ज़्यादा वीक यहाँ पर नंबर्स नज़र आए हैं। हालांकि अभी कुछ दिन पहले देवयानी के नंबर भी आए थे, देवयानी के नंबर्स भी काफ़ी वीक थे, वहाँ पर भी जो इनपुट कॉस्ट इन्फ्लेशन है उसको यहाँ पर, अ, उसको हाईलाइट यहाँ पर किया गया मैनेजमेंट के द्वारा। तो ये रीज़न है। हालांकि ये चीज़ें नेगेटिव ज़रूर है, लेकिन देखिए अगर मैं long term point of view से बात करूँ जिसका नज़रिया तीन से पाँच साल का है, तो क्यू एस आर जो स्पेस है काफ़ी अट्रैक्टिव नज़र आता है। एक लॉन्ग टर्म यहाँ पर, अ, अच्छी चीज़ें नज़र आती है और इसीलिए इस पूरे स्पेस को मेरे ख्याल से वैल्यूएशन भी हाई मिलते हैं, प्रीमियम वैल्यूएशन मिलते हैं, एफ एम सी जी वाले प्रीमियम, अ, वैल्यूएशन मिलते हैं। मतलब it is a great space to be for next I think three to five to eight years. Valuation definitely high है, बट यहाँ पर, अ, लॉन्ग टर्म कंजम्पशन स्टोरी को प्ले किया जा सकता है, डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग को प्ले किया जा सकता है, जहाँ पर, अ, ये जो है क्यू एस आर स्पेस आता है। आप देखिए डेफिनेटली हाई इन्फ्लेशन की वजह से इम्पैक्ट हो रही है चीज़ें, लेकिन जो अच्छी चीज़ें हैं वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। जो एक्सपेंशन है कंपनी का वो काफ़ी ज़बरदस्त है। स्टोर काउंट देखिए लगातार बढ़ते जा रहे हैं, अट्ठारह सौ सोलह स्टोर काउंट यहाँ पर हो चुके हैं लास्ट वन ईयर में।
ढाई सौ स्टोर ऐड किए हैं डोमिनोज ने। सिटी कवरेज देखिए, लगातार सिटी कवरेज बढ़ता जा रहा है। टीयर थ्री सिटीज़ तक ये आप जा रहे हैं। पहले टीयर वन, टीयर टू ही थे, अभी टीयर थ्री सिटीज़ तक यहाँ पर जो है इनका एक्सपेंशन हो चुका है। नेटवर्क की बात करें तो लगातार नेटवर्क एक्सपेंशन हो रहा है। आप देखिए यहाँ पर डोमिनोज अट्ठारह सौ सोलह काउंट हो गए। पॉपॉइज ने अभी हाल ही में काफ़ी सारे स्टोर ओपन किए हैं और ये एक ज़बरदस्त ग्रोथ ट्रिगर हो सकता है इनका। लगातार यहाँ पर नए स्टोर काउंट ऐड होते हुए जा रहे हैं। तो लॉन्ग टर्म स्टोरी इंटैक्ट नज़र आती है, लेकिन short term point of view से अगले हो सकता है एक साल में इन्फ्लेशन की वजह से स्टॉक टाइम वाइज करेक्शन में चला जाए, हो सकता है थोड़ा प्राइस वाइज करेक्शन भी हो जाए, लेकिन अगर आपका पाँच साल का नज़रिया है तो डोमिनोज को ऐड किया जा सकता है। हालाँकि प्राइस बहुत ज़्यादा प्राइसी है, मतलब एक्सपेंसिव वैल्यूएशन है, तो मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा अलोकेशन अभी नहीं देना चाहिए। मैं क्या कर रहा हूँ तो बेसिकली मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं कर रहा, मेरे पास इसका अच्छा खासा अलोकेशन ऑलरेडी है, डाउन ट्रेंड में ये स्टॉक है तो इसको मैं अभी ऐड नहीं करूँगा। जब यहाँ पर अर्निंग्स में ईपीएस ग्रोथ आना शुरू होगी, इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट कम होना शुरू होगा स्टॉक में, या फिर इसकी बैलेंस शीट में वो मजबूती आना शुरू होगी, ठीक है, अर्निंग्स यहाँ पर आना शुरू होगी, प्रॉफिट मार्जिन इंप्रूव होना शुरू होंगे, तब मैं इसको वापस से ऐड करना शुरू करूँगा। अभी मेरे पास प्रॉपर एलोकेशन है इसका, कोई दिक्कत नहीं है, लॉन्ग टर्म होराइजन है मेरा। आपका क्या है होराइजन, वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। शॉर्ट टर्म वाले तो डेफिनेटली इससे दूर रहिए, लॉन्ग टर्म वाले एलोकेशन ऑलरेडी है आपका अच्छा खासा, तो भी दूर रहिए। अगर आप पोजीशन बनाने की सोच रहे हैं इसमें, तो मेरे ख्याल से इन लेवल्स पे धीरे धीरे यहाँ पर छोटी पोजीशन बनाई जा सकती है। मेरे ख्याल से अगले दो तीन क्वार्टर में यहाँ पर इंप्रूवमेंट डेफिनेटली नज़र आना चाहिए। लेकिन हाँ, अभी इसको बाय नहीं करना है। टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी कह रहा हूँ, टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी अभी ये काफ़ी वीक नज़र आ रहा है। लॉन्ग टर्म वाले ही इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हैं। सेकंड है दोस्तों यहाँ पर पॉलीमेडिक्योर। अब ये कंपनी भी मेरे पोर्टफोलियो का पार्ट है, मेडिकल इक्विपमेंट से कंपनी बनाती है और इंडिया की टॉप एक्सपोर्टर है ये मेडिकल जो आइटम्स हैं उसमें बनाने में, और इसको हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। इसमें हम इसको मैं पिछले आई थिंक दो तीन साल में कई बार डिस्कस कर चुका हूँ। मेरे कोर पोर्टफोलियो का पार्ट और काफ़ी निचले स्तरों से है, तो बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है, शानदार इसकी बैलेंस शीट है, प्रॉफिटेबिलिटी है, इसके भी क्वार्टर के नतीजे आए हैं। तो देखिए सेल्स में गजब की ग्रोथ है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ट्वेंटी परसेंट के आसपास यहाँ पर हमको टॉप लाइन में ग्रोथ देखने को मिल रही है। सिक्वेंशियल बेसिस पे भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। मार्जिन देखिए बाईस परसेंट से बढ़ के मार्जिन सत्ताईस परसेंट हो चुके हैं ईयरली बेसिस पे, और पच्चीस परसेंट से बढ़ के सत्ताईस परसेंट क्वार्टरली बेसिस पे। ईपीएस ग्रोथ देखिए थर्टी सिक्स परसेंट से बढ़ के थर्टी सिक्स करोड़ से बढ़ के फिफ्टी नाइन, तो मतलब सिक्सटी परसेंट के आसपास की ईयरली ग्रोथ है। और यहाँ पर डेफिनेटली क्वार्टरली ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है, पंद्रह बीस परसेंट के आसपास। तो overall top line, bottom line, margin सारे ही मैट्रिक पे काफ़ी अच्छा यहाँ पर परफॉर्म किया है पॉलीमेडिक्योर ने। तो ये भी एक लॉन्ग टर्म स्टोरी यहाँ पर नज़र आती है। उसके पीछे रीज़न क्या है? उसके पीछे रीज़न है देखिए यहाँ पर गवर्नमेंट ने न्यू मेडिकल पॉलिसी यहाँ पर अप्रूव करी है, अभी अप्रैल के आसपास यहाँ पर अप्रूव की है, और एक लॉन्ग टर्म यहाँ पर डेफिनेटली ट्रिगर नज़र आते हैं कि क्यों मेडिकल डिवाइस पॉलिसी अच्छी है। क्योंकि अभी भी अगर हम बात करें तो अभी भी देखिए इम्पोर्ट जो है, एक जो अपॉर्चुनिटी है जो अपॉर्चुनिटी है मेक इन इंडिया की मेडिकल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग में बहुत बड़ी है, क्योंकि अभी भी इंपोर्ट जो है 80% इंपोर्ट बाहर से ही हो रहा है, उसमें से भी चाइना का बहुत बड़ा यहाँ पर जो है एक रोल है। 80% इंपोर्ट जो हो रहा है वो अभी भी बाहर से हो रहा है, तो एक डेफिनेटली एक बड़ा ग्रोथ ट्रिगर है। और जो इन, ये जो मेडिकल पॉलिसी यहाँ पर अप्रूव की है गवर्नमेंट ने, इससे पुश मिलेगा जो हमारा डोमेस्टिक जो यहाँ पर रुझान है वो बढ़ता हुआ यहाँ पर नजर आएगा। देखिए, it will present a chance to increase domestic medical equipment production and decrease the demand for imports, better local access, more affordable prices and the opportunity for innovation within the nation's medical device industry will all follow from increased domestic production. तो यहाँ पर जो 80% का अभी इम्पोर्ट है उसको यहाँ पर कम किया जाएगा। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा मार्केट है, एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी साइज है पॉलीमेडिक्योर जैसी कंपनी के लिए जो ऑलरेडी टॉप एक्सपोर्टर है इंडिया में से। अब यहाँ पर मैनेजमेंट का इंटरव्यू भी मैं सुन रहा था, उसमें भी they are talking about this setup labs for testing medical devices. तो गवर्नमेंट ने ये भी एक नई आप कह सकते हैं कि स्कीम यहाँ पर एक तरह से के प्रोग्राम यहाँ पर लॉन्च किया है। तो यहाँ पर जितना भी मेडिकल डिवाइसेस मैन्युफैक्चर होंगे डोमेस्टिकली उनको टेस्ट किया जाएगा, फिर उनको एक्सपोर्ट किया जाएगा। तो पॉलीमेडिक्योर ऑलरेडी यहाँ पर काफ़ी सारे अप्रूवल्स के साथ बैठी हुई है और काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें हैं यहाँ पर जो आगे हमको काम करती हुई देखने को मिलेगी। अभी देखिए इनकी ग्रोथ डोमेस्टिक बिजनेस में भी डेफिनेटली काफ़ी अच्छी आई है और मैनेजमेंट का कहना है कि 20 टू 25% ग्रोथ यहाँ पर डोमेस्टिक बिजनेस में आई है। एक्सपोर्ट में, एक्सपोर्ट बिजनेस में 25% ग्रोथ यहाँ पर एक्सपेक्टेड है। अभी हाल ही में इनको दो एफडीए अप्रूवल मिले हैं जिससे यूएस ट्रैक्शन इनका बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो अगेन एक्सपोर्ट बिजनेस यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आएगा और आगे के जो ग्रोथ ट्रिगर्स हैं वो भी काफ़ी शानदार हैं। डायलिसिस मशीन जो मेक इन इंडिया मशीन है, इंडिजीनियस डायलिसिस मशीन है, ये अभी इस साल में 200 मशीन यहाँ पर लॉन्च करने वाले हैं। और जैसे मैनेजमेंट कह रहा है कि डिमांड इसकी बढ़ती हुई नजर आएगी तो आगे हम और मशीन यहाँ पर लॉन्च करेंगे। और ये एक्सपोर्ट डेफिनेटली एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यहाँ पर फोकस है इनका। एक इंपोर्ट सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट यहाँ पर एक कर, बनाने वाले हैं, क्योंकि इसका जो है एक्सपोर्ट ही होता है अभी, इंपोर्ट बेसिकली इसका इंपोर्ट ही होता है अभी, क्योंकि ये मशीन यहाँ पर नहीं बन रही है और पॉलीमेडिक्योर बना रहा है, तो ये एक बहुत बड़ी यहाँ पर सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट होने वाला है। एफ आई ट्वेंटी फोर के में करीब 25% के मार्जिन गाइडेंस मैनेजमेंट दे रहा है। अगले 3-4 साल में काफ़ी सारी नई डिवाइसेस रजिस्टर होती हुई नजर आएगी यूएसए में, पीएलआई बेनिफिट्स इनको मिलते हुए नजर आएंगे। तो बहुत सारे ट्रिगर हैं पॉलीमेडिक्योर में और ये स्टॉक डेफिनेटली अगर आपके रडार में अभी तक नहीं है तो इसको आपको ज़रूर यहाँ पर रडार पे रखना चाहिए। देखिए काफ़ी टाइम से स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है एक रेंज में, इस रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। जब ये रेंज का ब्रेकआउट होगा तो स्टॉक हमको काफ़ी ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो इस पॉलीमेडिक्योर में मैंने अपनी पोजीशन को यहाँ पर थोड़ा सा और बढ़ाया है, क्योंकि रिजल्ट अच्छे आए हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। रिजल्ट अगर ख़राब आते हैं तो मैं पोजीशन को नहीं बढ़ाता, जब तक कि रिजल्ट बेटर ना हो जाए तब तक उसको होल्ड करना ही मैं बेहतर समझता हूँ। तो पॉलीमेडिक्योर में मैंने अपनी पोजीशन बढ़ाई है। अगर आप इसमें बाय करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से करंट मार्केट प्राइस पे बाय किया जा सकता है। यहाँ पर वॉल्यूम, प्राइस वॉल्यूम एक्शन अच्छा नज़र आ रहा है, रिलेटिव स्ट्रेंथ अच्छी नज़र आ रही है। Short term point of view से भी इसको बाय किया जा सकता है। एक बार जैसी ब्रेकआउट होगा इसमें अच्छी तेज़ी आती हुई देखने को मिल सकती है। तो ये दो स्टॉक्स हैं जो अच्छे नज़र आ रहे हैं।
इनफैक्ट पॉलीमेडिको अच्छा नजर आ रहा है, jubilant foodworks अभी इतना बेटर नजर नहीं आ रहा, तो jubilant foodworks को अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन polymedicure को डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, पसंद आए वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना ओपिनियन जरूर शेयर कीजिएगा दोनों स्टॉक्स के रिगार्डिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.